नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। पेंशन से जुड़ा हुआ लेटेस्ट न्यूज़, ताज़ा अपडेट एक बार फिर सभी पेंशनर्स के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। पेंशनर्स के लिए ये एक बड़ी खुशखबरी है। 20 सितंबर से अगस्त सितंबर महीने की पेंशन दो हज़ार पाँच सौ रुपये, तीन हज़ार रुपये, चार हज़ार पाँच सौ रुपये केवल इस बार इन पेंशन धारकों को दिए जाएंगे, इनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र किए जाएंगे। आज की इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया जाएगा यह पेंशन का लाभ किन पेंशन धारकों को दिया जाएगा और किसको नहीं दिया जाएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। दोस्तों, आप किसी भी राज्य के पेंशन धारक हो सकते हैं। हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड। आज की यह जानकारी आपके लिए ही है। दोस्तों, आपके राज्य में सरकार जल्द ही पेंशन को ट्रांसफ़र करने वाली है। तारीख भी आपको यहाँ पर बताई जाएगी दोस्तों, लेकिन उससे पहले हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उन्हीं पेंशन धारकों को ये पेंशन मिलने वाली है जिन पेंशन धारक ने समय रहते हुए यहाँ पर अपना आधार, जी हाँ दोस्तों, आधार प्रमाणीकरण पूरा करा लिया है, उन्हीं को ये पेंशन का लाभ मिलने वाला है। और जिसने पूरा नहीं कराया उनको ये पेंशन का पैसा नहीं दिया जाएगा। कुछ ऐसे पेंशन धारक हैं जिनको अगस्त की पेंशन जो है, अगस्त की पेंशन वह मिल चुकी है, लेकिन जिसको नहीं मिली उसे दोस्तों यहाँ पर 20 सितंबर तक सभी पेंशन, जितनी भी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था, सभी को पेंशन का लाभ सरकार की तरफ से दिया जाएगा। दोस्तों, हम यहाँ पर जैसे लिखते हैं pension, P E N S I O N, जैसे दोस्तों हमने ये लिखा पेंशन, हम यहाँ पर करते हैं इसको सर्च। दोस्तों यहाँ पर बात कर रहे हैं अब हम उत्तर प्रदेश राज्य की ऑफिशियल वेबसाइट का पोर्टल है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं एकीकृत सामाजिक पेंशन पोर्टल पर हम यहाँ पर लेकर आ चुके हैं। जैसे कि दोस्तों हमने आपको पहले ही बताया था, उत्तराखंड, माफ़ कीजिए दोस्तों, वृद्धावस्था पेंशन योजना। फिर आप नीचे आइएगा, यहाँ पर आपको निराश्रित यानी कि तलाकशुदा या विधवा पेंशन योजना की जानकारी मिल जाती है। यहाँ पर Divyang pension योजना की। उसके बाद दोस्तों लास्ट में आता है यहाँ पर यानी कि kushtawasta pension धारक। सभी पेंशन धारकों की जो जानकारी है इसी पोर्टल से निगरानी की जाती है, किसको लाभ मिला है किसको लाभ नहीं मिला है। दोस्तों यहाँ से ही सभी जानकारी देखी जाती है। जैसे कि दोस्तों हमने आपको बताया कि यह पेंशन तीन हज़ार रुपये, पेंशन चार हज़ार पाँच सौ रुपये, दो हज़ार पाँच सौ रुपये, इस बार केवल उन्हीं पेंशन लाभार्थियों को यह लाभ दिया जाएगा जिसने अपना आधार प्रमाणीकरण पूरा करा लिया है। जिसने नहीं कराया, जिसका पेंडिंग है, उनको पेंशन का लाभ नहीं दिया जाएगा। अब आप ये सोच रहे हो कि आधार प्रमाणीकरण क्या है। दोस्तों हम आपको शुरू से ही बोलते आ रहे हैं कि आधार प्रमाणीकरण आपका पेंशन का ई के वाई सी है। दोस्तों ध्यान से समझिएगा, एक तो पेंशन का ई के वाई सी होता है, एक होता है के वाई सी।
दोस्तों, आपको केवाईसी नहीं बल्कि pension का ई केवाईसी आपको कराना है, यानी कि सबसे पहले आपको अपनी pension आईडी लॉग इन करनी होगी। लॉगिन आईडी आपको करनी नहीं है। जैसे कि मान लीजिए ये आपका Divyang pension योजना है, योजना के विषय पर हमने यहाँ पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे ही ये टास्क कंप्लीट हो जाता है, यहाँ पर दोस्तों अभी प्रोसेसिंग चल रही है। आप देख सकते हैं हमारा पेज अगला ओपन हो चुका है। दोस्तों यहाँ से आपको अपनी आईडी लॉगिन करनी होगी। यहाँ पर आईडी जैसे ही आप लॉगिन करते हैं, आईडी लॉगिन करने के लिए आपके पास pension रजिस्ट्रेशन संख्या और मोबाइल नंबर की आवश्यकता होती है। जैसे आप यहाँ पर अपनी आईडी लॉगिन कर लेंगे, फिर आपको चेक करना है कि यहाँ पर जो आपका आधार ऑथराइजेशन है क्या वह कंप्लीट हो चुका है या पेंडिंग है। जिसका दोस्तों पेंडिंग हो रहा है उनको pension नहीं दी जाएगी। लाखों की संख्या में ऐसे pension धारक हैं जिनका यहाँ पर पेंडिंग हो रहा है, इसी कारण की वजह से उन्हें तीन हज़ार रुपये pension किस्त, दो हज़ार पाँच सौ pension किस्त प्राप्त नहीं हो रही है। दोस्तों जिसकी pension पिछले तीन महीने से या छः महीने से या दो महीने से रुकी हुई है तो उन्हें pension का लाभ ज़्यादा यानी कि एक साथ मिलाकर दिया जा सकता है। यानी कि अगर आप उत्तर प्रदेश राज्य में रहते हैं और आपकी तीन महीने की pension रुकी हुई है, दोस्तों एक महीने की जो pension है वह दोस्तों यहाँ पर आपको यानी कि एक हज़ार रुपये दिए जाते हैं। तो जो छः महीने की pension हो गई दोस्तों वह आपको छः हज़ार रुपये आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं यदि आपकी दोस्तों यहाँ पर छः महीने की pension रुकी हुई है तो। अब दोस्तों इसी प्रकार से यहाँ पर देखिए आप, यदि हम दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य में kushtawasta pension धारक की बात करें तो उन्हें दोस्तों प्रति माह तीन हज़ार रुपये pension के दिए जा रहे हैं। इसी के हिसाब से दोस्तों यदि उन्हें तीन महीने की pension किस्त रुकी है तो दोस्तों उन्हें नौ हज़ार रुपये pension किस्त ट्रांसफ़र की जाएगी। दोस्तों जैसे हमने आपको बताया सितंबर और अगस्त की pension यह आपको 20 सितंबर के आसपास इसका लाभ सरकार की तरफ से दिया जा सकता है, लेकिन इसकी कोई भी तारीख अभी सरकार द्वारा निर्धारित नहीं की गई है। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार ये जानकारी आप तक साझा की जा रही है। सभी को अपना यहाँ पर आधार प्रमाणीकरण कराना है, यानी कि ई के वाई सी कराना है। यदि किसी pension धारक के आवेदन फार्म में नाम में, स्पेलिंग्स में, मात्राओं में कोई भी गलतियाँ पाई जाती है तो दोस्तों वह अपने ब्लॉक में जाकर अपना संशोधन करा सकते हैं। यदि ब्लॉक में आपका संशोधन नहीं होता है तो फिर आपको जाना पड़ेगा अपने जिला समाज कल्याण में, वहाँ पर जाकर आप संशोधन करा सकते हैं। जो भी आपकी pension पेंडिंग में दिखा रहा है या आपका एफ एस सी कोड गलत है तो आपको जल्द से जल्द अपने जिला समाज कल्याण में चले जाना होगा, वहाँ से आपके pension का सुधार कर दिया जाएगा। और जैसे ही ये सुधार आपका पूरा होता है, करेक्शन हो जाएगा, उसके बाद जितनी भी आपकी pension हुई है तीन महीने की या छः महीने की, सारी सारी एक साथ ही आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा।
आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।